Hello and welcome to the devjuclasses। आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल devjuclasses में स्वागत है। जैक बोर्ड ने आपके एग्ज़ाम्स की डेट जारी कर दी है। 14 मार्च से आपका पेपर होने वाला है। तो JCERT के द्वारा मॉडल सेट पेपर भी जारी किया गया है, एक सेट पेपर, जिसके हम लोग प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने उस मॉडल सेट का MCQ portion को देखा था। आज इस वीडियो में हम लोग मॉडल सेट 1 के सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं हम लोग। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चलिए शुरू करते हैं। इसमें आपका 3 सेक्शन दिया हुआ है, जिसमें 1 से लेकर के 7 जो क्वेश्चंस हैं वो very short answer type question है, लघु उत्तरीय प्रश्न है, और वो आपका प्रत्येक प्रश्न 1 मार्क्स का है, 1 अंक का है, और आप 7 प्रश्न में से आपको केवल 5 प्रश्न करने हैं। जो दूसरा खंड है सेक्शन बी है, उसमें 8 से 14 यानी आपका वहाँ पे भी 7 प्रश्न हैं, और उन 7 प्रश्न में आपको केवल 5 प्रश्न करने हैं। कितने करने हैं? 5 प्रश्न। और इन 5 प्रश्न का प्रत्येक प्रश्न का जो मार्क्स होगा, अंक जो है वो 3 नंबर, यानी टोटल 15 नंबर का। और जो लास्ट सेक्शन है सेक्शन सी यानी खंड सी जो है वो 15 से 19 यानी टोटल क्वेश्चन इसमें भी कितने हैं? 5। ठीक है, इस 5 प्रश्न में से आपको केवल करना है 3 प्रश्न, और प्रत्येक प्रश्न का जो मार्क्स है वो 5-5 नंबर का, 5 मार्क्स का है। ठीक है, आइए शुरू करते हैं हम लोग। आज हम लोग इस वीडियो में जो सेक्शन ए है उसके answer को हम लोग देखेंगे। पहला प्रश्न है कि what is the electrostatic potential due to an electric dipole at equatorial point. Equatorial point पे इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल क्या होगा, यानी विषुवतीय बिंदु पर विद्युत द्विध्रुव के कारण स्थिर वैद्युत विभव क्या होता है, है ना। तो जो स्थिर वैद्युत विभव होता है वो डाइपोल के कारण यानी द्विध्रुव के कारण होता है 1/4 पाई एप्सिलॉन not, है ना, इसकी फॉर्मूला जो है, और P cos theta, ठीक है, by r square, P cos theta by r square. अब इक्वेटोरियल पे थीटा जो होता है वो होता है 90 डिग्री। इक्वेटोरियल पे थीटा कितना होगा? 90 डिग्री। तो cos 90 क्या हो जाएगा? 0। cos 90 क्या हो जाएगा? 0। तो ये पूरा पोर्शन हो जाएगा 0। तो एट इक्वेटोरियल पॉइंट, है ना, यानी विषुवतीय बिंदु पर विद्युत द्विध्रुव के कारण स्थिर वैद्युत विभव क्या होता है? 0 होता है, शून्य होता है। क्लियर है? अगर ये एक्सियल होता तो ये cos 0 हो जाता, तो cos 0 की वैल्यू 1 होती है, तो क्या हो जाता? 1/4 pi epsilon naught P by r square. Clear है?
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Cell of EMF E, EMF कितना दिया है, कैपिटल ई से दर्शाया गया है। Internal resistance small r draws a current I. Write the relation between terminal voltage V in terms of E, I and R. EMF E और आंतरिक प्रतिरोध R के एक सेल में सेल एक विद्युत धारा I खींचती है। टर्मिनल वोल्टेज V के संबंध में E, I और R के संदर्भ में लिखें, इसका संबंध लिखना है। तो V equals to क्या हो जाता है, V equals to E minus I, ठीक है। तो यहाँ पे ये इसका answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, where on the surface of the earth is the angle of dip 90 degree. पृथ्वी के सतह पर कहाँ नमन कोण जो होता है वो कितना होता है, 90 डिग्री होता है, ठीक है। तो कहाँ होता है, ध्रुव पर। कहाँ होता है, ध्रुव पर, ठीक है। तो ध्रुव पर 90 डिग्री और जो इक्वेटर है, इक्वेटर पे आपका हो जाएगा 0 डिग्री, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4, चौथा प्रश्न देखिए, how does the power of convex lens vary if the incident red light is replaced by violet light. यदि आपतित लाल प्रकाश को बैंगनी प्रकाश में बदल दिया जाए तो उत्तल लेंस की शक्ति में किस प्रकार परिवर्तन होता है। लेंस की शक्ति, शक्ति यानी P बराबर क्या हो जाएगा, 1 बाई P बराबर 1 बाई F, ठीक है। अब देखिए ये P बराबर क्या हो जाएगा, A 1 by F। अब हमको पता है कि लेंस में 1 बाई F, ठीक है, इक्वल्स टू क्या हो जाता है, mu minus 1 1 by R1 minus R2, lens maker formula. यानी जो F है ये क्या है, म्यू के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। यानी 1 बाई एफ के जगह पे क्या लिख देंगे, P। यानी क्या कहा जाएगा, P जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, म्यू के। मतलब जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक होगा उसका पावर अधिक होगा। क्लियर है, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक होगा उसका पावर क्या होगा, अधिक होगा। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका पावर अधिक होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है वो किसका अधिक होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अधिक होता है किसका, वायलेट लाइट का। किसका, वायलेट लाइट का, है ना। और सबसे कम किसका होता है, इंसिडेंट रेड लाइट का, है ना। तो रेड लाइट का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो कम होता है और वायलेट का, है ना, बैंगनी का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है वो क्या होता है, अपवर्तनांक जिसको बोलते हैं, वो क्या होता है, अधिक होता है। तो जिसका अधिक होगा उसका पावर अधिक हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि जब हम लोग लाल प्रकाश को बैंगनी प्रकाश से बदल देंगे इसकी पावर क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ठीक है, क्लियर है।
नेक्स्ट देखेंगे हम लोग question number 5, state two characteristic property of nuclear force. नाभिकीय बल के दो विशिष्ट गुण बताइए, क्या क्या है। पहला, it is attractive in nature with repulsive core. क्या है? अट्रैक्टिव इन नेचर है और रिपल्सिव कोर, और it is very short range force. ठीक है, ये दोनों है। ये अट्रैक्टिव नेचर के होते ही हैं nuclear force. Nuclear force strong और वीक दो तरह के होते हैं ना, तो अट्रैक्टिव इन नेचर होते हैं और रिपल्सिव कोर, यानी न्यूक्लियर फोर्स एटम में इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के बीच में तो अट्रैक्टिव है, और लेकिन यहाँ प्रोटॉन न्यूक्लियस में ये क्या होते हैं, रिपल्सिव कोर, यानी रिपल्सन भी करते हैं। दूसरा गुण क्या है, it is very short range force. ये बहुत छोटे रेंज के फोर्स होते हैं ना, बहुत कम प्रसार का बल होता है। ठीक है, ये दोनों प्रॉपर्टी नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, नेम the EM, यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का नाम बताइए जो कि यूज़ किए जाते हैं किसके लिए, क्रिस्टल स्ट्रक्चर ऑफ सॉलिड, है ना, ठोसों के क्रिस्टल संरचना के अध्ययन के लिए। तो कौन हो सकता है, एक्सरे। इसीलिए एक्सरे का यूज़ किया जाता है ना, हड्डी में चोट आने के बाद एक्सरे हम लोग कराते हैं ताकि उसके स्ट्रक्चर का पता चल सके। ये क्वेश्चन आपके MCQ में भी था इसी टाइप का। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, draw the logic symbol of NOR gate. तो नॉर गेट का मतलब क्या होता है, not plus और, not plus और। तो पहले और गेट बना दीजिए, फिर उसमें नॉट लगा दीजिए। तो और गेट ये हो गया और उसमें लगा दीजिए नॉट. अगर आप ये पूरा ना लिखना चाहते तो सीधा ये भी बना सकते हैं, तो ये बनाइए या फिर ये बनाइए, है ना। तो ये हो गया और ये हो गया नॉट, तो not plus और क्या हो जाएगा, नॉर गेट। क्लियर है? I hope कि आप लोग इसको समझे होंगे ना। Please like, comment and subscribe my channel. ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट सेक्शन को लेकर के। Thank you for the watching.